नमस्कार, स्वागत है आपका punjabkesari.com में। मैं हूं आपके साथ Praveen Yadav. Asian Champions Trophy 2023 hockey में कल भारत ने पाकिस्तान को पस्त कर दिया। कल के मुकाबले में भारत ने पाकिस्तान को 4-0 से मात दी। इस मुकाबले में भारतीय कप्तान Harmanpreet Singh ने जबरदस्त खेल का प्रदर्शन किया और बैक टू बैक दो गोल दागे। हरमनप्रीत के सामने पाकिस्तान के खिलाड़ी पूरे फीके पड़ गए। इस हार के बाद पाकिस्तान Tournament से भी बाहर हो चुका है। तो आइए वीडियो के जरिए आपको बताते हैं कल के इस मुकाबले का पूरा हाल। चेन्नई के मेयर राधाकृष्णन स्टेडियम में खेले गए भारत पाकिस्तान के मुकाबले में भारतीय खिलाड़ियों का दबदबा रहा। वहीं इस मुकाबले में भारत के कप्तान Harmanpreet Singh ने 15वें और 23वें मिनट में लगातार दो गोल दागे और पाकिस्तान के खेमे को असमंजस में डाल दिया। दरअसल पाकिस्तान अगर कल के मुकाबले को जीत लेता या फिर 2-0 से भी हार मिलती तो अपनी जगह SemiFinal में बना सकता था, मगर भारतीय कप्तान ने पाकिस्तान के इस सपने को पहले ही तोड़ देने का काम किया। वहीं शुरुआत में ही दो गोल खाने के बाद भारत के जुगराज सिंह ने 36वें मिनट में गोल दाग दिए और पाकिस्तान फिर से पूरी तरह प्रेशर में आ गई। इसके बाद मनदीप सिंह ने भी 55वें मिनट में भारत के लिए चौथा गोल दागा। पाकिस्तान की तरफ से एक भी गोल किसी भी खिलाड़ी ने नहीं किया। पाकिस्तान इस वक्त पांचवें पोजीशन पर है। रॉबिन राउंड वाले इस फॉर्मेट में पाकिस्तान को जहां सिर्फ चीन से एक मुकाबले में 2-1 से जीत मिली है, तो वहीं भारत अब तक पूरे Tournament में अजय रहा है। भारत अब तक पांच मैचों में से चार में जीत हासिल की है, तो वहीं एक मैच ड्रॉ खेला गया है। वहीं इस हार के बाद पाकिस्तान को 11 अगस्त को नॉकआउट मुकाबले में चीन के खिलाफ पांचवें स्थान के लिए खेलना है। वहीं छह टीमों की इस Tournament में भारत पहले स्थान पर तेरह अंकों के साथ है, वहीं दूसरे स्थान पर मलेशिया बारह अंकों के साथ, तीसरे स्थान पर साउथ कोरिया और जापान चौथे स्थान पर पाँच-पाँच अंकों के साथ बने हुए हैं। 11 अगस्त को सभी नॉकआउट मुकाबले खेले जाने हैं, जिसमें कि पहले तो पाकिस्तान बनाम चाइना का खेल खेला जाना है पांचवें पोजीशन के लिए। इसके बाद पहला SemiFinal मलेशिया बनाम साउथ कोरिया के बीच खेला जाएगा और दूसरे SemiFinal में भारत का सामना होगा जापान से। इसके बाद 12 अगस्त को पहले तो दोनों SemiFinal की हारी हुई टीम के बीच तीसरे पोजीशन के लिए मुकाबला खेला जाएगा, फिर उसके बाद फाइनल मुकाबला होगा जिसमें SemiFinal में जीती हुई टीमें खेलेंगी। तो अब देखने वाली बात होगी कि, कि कौन सी टीम इस बार की विजेता बनती है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। स्पोर्ट्स से जुड़ी और भी खबरों के लिए देखते रहिए punjabkesari.com। धन्यवाद।